एंजल नंबर्स एंजल्स द्वारा दिये जाते हैं जिने इस्तिमाल करके ज्यादा तर समस्याएं दूर हो जाती हैं इस्तेमाल करने के अनेक साधन है जैसे इन्हें शरीर पर कहीं भी नीले या काले रंग की स्याही वाले पैंसे लिखें या स्टिकर पर नंबर लिखकर शरीर या टांग पर चिपकाएं हाथ से हवा में नंबर लिखकर भी शरीर पर भूजन पर पानी पर या संबंदित जगह पर डालते हुए मनो कामना मांगें कारस के टुकडे पर नंबर लिख कर रखें उस नंबर के उपर पानी का गिलास या खानी की चीजें भुजन की थाली रखकर पांश मिनट बाद खाएं पीएं पानी एक एक घूट करके पूरे दिन पीते रहें हर घूट दवा की खुराक का काम करती रहेगी इलेक्ट्रोनिक्स, वहिकल्स, मशीनों, वाटर फिल्टर्स, आदिर से सम्बंदित नंबर्स उन पर पैंसे लिखें या स्टिकर पर नंबर लिख कर चिपका दें मिटने पर उसी के उपर फिर से लिख सकते हैं पुरानी बीमारी है या ज्यादा तकलीफ है तो उस से सम्बंदित नंबर्स कई बार लिख कर इस्तेमाल करें एक बार में जितने चाहें नंबर्स इस्तेमाल कर सकते हैं जल्दी असर पाने के लिए एक चिट पर नंबर्स लिखें, उस पर पानी का ग्लास रखें, उपर भी मोटे कागस पर नंबर्स लिखकर उलटकर वो कागस रखें, नंबर्स पानी की तरफ रहें. रोग से संबनीत कारण वाले नंबर्स भी डाले ताकि रोग पूरी तरह ठीक हो सके, जैसे सिरदर्ध है तो माइग्रेन, एसीडिटी, कॉंस्टिपेशन, यानि कब्स, गैस, इस्ट्रेस और ब्रेन को बैलन्स करने वाला नंबर भी एक साथ कागस के टुकडे पर लिखें औ और उस पर रखा पानी और भोजन ले, पानी कम रहने पर उसी बरतर में फिर से डालते रहें, पूरी तरह रोग ठीक होने तक करते रहें, एंजल नंबर्स को ज्यादा असरदार बनानी के लिए, बैस्ट है नॉन वर्किंग पैर पर नंबर्स लिखना, यानि अगर आप सी लेफ्टी हैं, तो दाइन टांग पर नंबर लिखें, शरीर के जिस हिस्से में दर्द या समस्या है, उसका एंजलिक नंबर उस भाग पर भी लिखें, इन नंबर्स की वाइब्रेशन तुरंत फैलती हैं, और पांच मिनट में पूरा असर दिखाना शुरू कर देती हैं, आधिसारे उपाए एक साथ भी इस्तेमाल कर सकते हैं, इन नंबर्स का कोई साइड इफेक्ट नहीं है, ये केवल लाब ही देते हैं, कठिन डोगों में डॉक्टर द्वारा बताये इलाज, दवा के साथ ही इन्हें यूज़ करें, ताकि जल्दी ठीक हों, इन नंबर्स का रेकी से कोई संबंद नहीं है, जो रेकी नहीं जानते, वे बच्चे, इस्तिरी, पुरुष, हर आयू, धर्म, देश-विदेश के साब लोग इन्हें इस्तिमाल कर सकते हैं, एंजल्स के इन नंबर्स को लंबाई में, चोड़ाई में, एक-एक नंबर लिख कर, नीचे ला कर सकते हैं,